बीते साल दिसंबर में चीन से निकला कोरोना वायरस अब दुनिया के ज्यादातर देशों को अपनी चपेट में ले चुका है। ये घातक वायरस दुनिया भर में करीब 2 लाख लोगों की जान ले चुका है और ऐसे में कन्वालेसेंट प्लाज्मा थेरेपी ने थोड़ी उम्मीद जगाई है और भारत समेत दुनिया के कई दूसरे देश भी कोरोना को हराने में इसकी मदद लेना चाहते हैं। कहा जा सकता है कि प्लाज्मा थेरेपी डूबते को तिनके का सहारा की तरह सामने आई है। भारत की राजधानी दिल्ली में प्रदेश सरकार ने कोविड-19 से बीमार 6 से 10 मरीजों की दो छोटी स्टडी की, जिसमें ये पता चला है कि ये कोरोना वायरस में उपयोगी हो सकती है। प्लाज्मा थेरेपी पर मुहर लगाते हुए एम्स के निदेशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने कहा, प्लाज्मा थेरेपी 100 सालों से ज्यादा समय से मौजूद है। सबसे पहले इसका इस्तेमाल 1918 की महामारी में हुआ था। ICMR ने इस थेरेपी को ट्रायल के तौर पर इस्तेमाल करने की सिफारिश की है। कॉन्वालेसेंट प्लाज्मा थेरेपी के पीछे आइडिया ये है कि इस तरह की रोग प्रतिरोधक क्षमता रक्त प्लाज्मा थेरेपी के जरिए एक स्वस्थ व्यक्ति से बीमार व्यक्ति के शरीर में ट्रांसफर की जा सकती है। कॉन्वालेसेंट प्लाज्मा का मतलब कोविड-19 संक्रमण से ठीक हो चुके व्यक्ति से लिए गए रक्त के लिक्विड पार्ट से है। इस थेरेपी में ठीक हो चुके लोगों का एंटीबॉडीज से समृद्ध रक्त का इस्तेमाल बीमार लोगों को ठीक करने में किया जाएगा। किसी मरीज के शरीर से एंटीबॉडीज उसके ठीक होने के 14 दिन बाद ही ली जा सकती है और उस रोगी का कोरोना टेस्ट एक बार नहीं बल्कि 2 बार किया जाएगा। इतना ही नहीं, ठीक हो चुके मरीज का एलिजा टेस्ट भी किया जाएगा ताकि ये पता लगाया जा सके कि उसके शरीर में एंटीबॉडीज की मात्रा कितनी है। इसके अलावा प्लाज्मा देने वाले व्यक्ति की पूरी जांच की जाती है कि कहीं उसे कोई और बीमारी तो नहीं है। दरअसल इंसान के खून में 4 चीजें होती हैं। पहली रेड ब्लड सेल, दूसरी व्हाइट ब्लड सेल, तीसरी प्लेटलेट्स और चौथी प्लाज्मा। प्लाज्मा खून का तरल यानी लिक्विड वाला हिस्सा होता है। शरीर में किसी वायरस के आ जाने पर प्लाज्मा ही एंटीबॉडी बनाने में मदद करता है। तो क्योंकि कोरोना भी शरीर में बाहर से आने वाला एक वायरस है, ऐसे में हमारा शरीर इससे लड़ने के लिए खुद ब खुद एंटीबॉडी बनाता है, जिसमें सबसे बड़ी भूमिका होती है रक्त में मौजूद प्लाज्मा की। आपका शरीर कितना ज्यादा एंटीबॉडी बनाने में कारगर है, यही बात कोरोना के हराने के लिए जरूरी है। शरीर अगर जरूरत के अनुसार एंटीबॉडी बना लेता है तो ठीक हो सकता है। अब दूसरी बात, जब आप एंटीबॉडी बनाकर किसी वायरस को मात देते हैं तो इसके बाद भी लंबे समय तक एंटीबॉडी प्लाज्मा के साथ आपके खून में मौजूद रहती है। आप चाहें तो इन्हें डोनेट कर सकते हैं।